नमस्कार, आप देख रहे हैं KKD NEWS में आपके साथ श्रुतिका थपलियाल। और वक्त चला इस वक्त तीन बजे की तीन बड़ी खबरों का। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को गुजरात के भुज को बड़ा तोहफा दिया है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पीएम मोदी ने इस अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस अस्पताल को राष्ट्र के नाम समर्पित किया। पीएम मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए भुज में केके पटेल सुपर स्पेशलिस्ट अस्पताल का उद्घाटन किया। दो सौ बिस्तरों वाले इस अस्पताल का निर्माण श्री कच्छी लेवा पटेल समाज की ओर से किया गया है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज गुजरात के भुज में केके पटेल सुपर स्पेशलिटी अस्पताल का उद्घाटन किया। पीएम मोदी ने यह उद्घाटन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए किया। प्रधानमंत्री कार्यालय के अनुसार ये 200 बिस्तरों वाला कच्छ का पहला धर्मार्थ सुपर स्पेशलिटी अस्पताल है। इस मौके पर पीएम मोदी के अलावा गुजरात सीएम भूपेंद्र पटेल प्रमुख रूप से मौजूद रहे। पीएम मोदी ने अस्पताल के उद्घाटन के बाद जनता को संबोधित भी किया। पीएम मोदी ने अपने संबोधन में कहा कि भूकंप से मची तबाही को पीछे छोड़कर भुज और कच्छ के लोग अब अपने परिश्रम से इस क्षेत्र का नया भाग्य लिख रहे हैं। आज इस क्षेत्र में अनेक आधुनिक मेडिकल सेवाएं मौजूद हैं। इसी कड़ी में भुज को आज एक आधुनिक सुपर स्पेशलिटी अस्पताल मिल रहा है। पीएम मोदी ने कहा कि 200 बेड का ये सुपर स्पेशलिटी अस्पताल कच्छ के लाखों लोगों को सस्ती और बेहतरीन इलाज की सुविधा देने वाला है। यह हमारे सैनिकों को, अर्धसैनिक बलों के परिवारों को और व्यापार जगत के अनेक लोगों के लिए उत्तम इलाज की गारंटी बनकर सामने आने वाला है।
भूकंप से मची तबाही के पीछे छोड़कर भुज और कच्छ के लोग अब अपने परिश्रम से इस क्षेत्र का नया भाग्य लिख रहे हैं। आज इस क्षेत्र में अनेक आधुनिक मेडिकल सेवाएं मौजूद हैं। इसी कड़ी में भुज को आज एक आधुनिक सुपर स्पेशलिटी अस्पताल मिल रहा है। ये कच्छ का पहला चैरिटेबल सुपर स्पेशलिटी अस्पताल है। इस आधुनिक स्वास्थ्य सुविधा के लिए कच्छ को बहुत बहुत बधाई। 200 बेड का यह सुपर स्पेशलिटी अस्पताल कच्छ के लोगों को, लाखों लोगों को सस्ती और बेहतरीन इलाज की सुविधा देने वाला है।
ये हमारे सैनिकों और अर्धसैनिक बलों के परिवारों और व्यापार जगत के अनेक लोगों के लिए भी उत्तम इलाज की गारंटी बनकर सामने आने वाला है। साथियों, बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं सिर्फ बीमारी के इलाज तक ही सीमित नहीं होती, ये सामाजिक न्याय को प्रोत्साहित करती है, प्रतिष्ठित करती है। जब किसी गरीब को सस्ता और उत्तम इलाज सुलभ होता है तो उसका व्यवस्था पर भरोसा मजबूत होता है। इलाज के खर्च की चिंता से गरीब को मुक्ति मिलती है तो वो निश्चिंत होकर गरीबी से बाहर निकलने के लिए परिश्रम करता है। बीते सालों में हेल्थ सेक्टर की जितनी भी योजनाएं लागू की गई, उनकी प्रेरणा यही सोच है। आयुष्मान भारत योजना और जन औषधि योजना से हर साल गरीब और मिडिल क्लास परिवारों के लाखों करोड़ रुपए इलाज में खर्च होने से बच रहे हैं। Health and wellness centres, Ayushman Bharat health infrastructure योजना जैसे अभियान इलाज को सबके लिए सुलभ बनाने में मदद कर रहे हैं। Ayushman Bharat digital health mission से मरीजों की सुविधाएं और बढ़ेगी। आयुष्मान हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर मिशन के माध्यम से आधुनिक और क्रिटिकल हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर को जिला और ब्लॉक लेवल तक पहुंचाया जा रहा है। देश में आज दर्जनों एम्स के साथ-साथ अनेकों सुपर स्पेशलिटी अस्पतालों का निर्माण भी किया जा रहा है। देश के हर जिले में मेडिकल कॉलेज का निर्माण का लक्ष्य हो या फिर मेडिकल एजुकेशन को सबकी पहुंच में रखने का प्रयास, इससे आने वाले 10 सालों में देश को रिकॉर्ड संख्या में नए डॉक्टर मिलने वाले हैं।
अंबेडकर जयंती पर भारतीय जनता पार्टी ने कांग्रेस पर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के नाम पर राजनीति करने और उन्हें भारत रत्न तक का सम्मान नहीं देने का आरोप लगाया है। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव, केंद्रीय मंत्री और राष्ट्रीय प्रवक्ता की संयुक्त प्रेस वार्ता में पार्टी ने कांग्रेस पर यह आरोप लगाया है।
गुरुवार को भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव, केंद्रीय मंत्री और राष्ट्रीय प्रवक्ता ने नई दिल्ली स्थित भाजपा के मुख्य कार्यालय से संयुक्त प्रेस वार्ता की। इस प्रेस वार्ता में अंबेडकर जयंती पर जहां प्रधानमंत्री के बाबा साहेब की याद में बनाए गए संग्रहालय और मेमोरियल के नाम गिनाए गए हैं, उन्हें सामाजिक न्याय के लिए केंद्र का निर्माण बताया गया। वहीं दूसरी तरफ भाजपा ने कांग्रेस पर आरोप लगाते हुए कहा कि बाबा साहेब अंबेडकर को कांग्रेस ने सिर्फ राजनीति के लिए इस्तेमाल किया, मगर ना तो उनके रहते और ना ही उनकी मृत्यु के बाद ही कांग्रेस ने उनके योगदान को कभी सराहा और ना ही उन्हें भारत रत्न कांग्रेस की सरकार में दिया गया। केंद्रीय मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने कहा कि जब बाबा साहेब की मृत्यु हुई उस समय तत्कालीन केंद्र की कांग्रेस सरकार ने उनके राजकीय सम्मान का भी कोई निर्देश नहीं दिया था और अनुमति भी नहीं दी थी, लेकिन तत्कालीन महाराष्ट्र की शिवसेना भाजपा सरकार के मंत्री ने हस्तक्षेप करते हुए बाबा साहब का अंतिम संस्कार दादर में समुद्र के किनारे करवाया था।
वैसे भी भारतीय जनता पार्टी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के विचारों से ओतप्रोत होकर शुरू से ही चलती है और आपने देखा होगा हमारी सदस्यता पर्ची जो भी बनी थी उसके अंदर भी पहले जनसंघ काल से ही चला आ रहा है कि जो छुआछूत मानेगा वो भारतीय जनता पार्टी का सदस्य नहीं बन सकता। और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी, वाल्मीकि रविदास जी के जन्मदिन को स्वयं भारतीय जनता पार्टी बनाएगी, ऐसा पहले से ही उल्लेख उसके अंदर है। आज उसमें ही अंबेडकर जयंती हम मना रहे हैं। आज बाबा साहब के सुबह सुबह ही कार्यक्रम लिए गए हैं। सभी मंडलों में उनके स्टेचुओं को साफ करना, स्वस्थ करना, माल्यार्पण करना और उनके जीवन पर छोटी छोटी गोष्ठियों का आयोजन करना और उस गोष्ठियों में बाबा साहब से जुड़े हुए अनेकों अनेक कार्यक्रम, बाबा साहब का भारतीय भारत देश को योगदान, ये सभी का उल्लेखनीय कार्य होता है। और उसके साथ साथ इस जन्मदिन को हम ऐसे भी मनाते हैं, सेवा कार्य भी करते हैं, ब्लड बैंक, अनेकों अनेक हॉस्पिटलों में फल वितरण और साथ साथ सेवा बस्तियों में अन्न खाद्य पदार्थों पदार्थों का वितरण, सरकारी सहायता है उन तक पहुँचे, इस सब सभी के लिए हम जन जागरण का कार्य भी लगातार कर रहे हैं। बंधु, जैसे आपको मालूम है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के जीवन को अगर हम देखें तो कांग्रेस सरकार ने आज़ादी के बाद अनेकों ने महापुरुषों ने जिन्होंने आज़ादी में भाग लिया है उनके जीवन को किसी प्रकार से इस पर बंद करके रखा ताकि उनके जीवन में नहीं मालूम पड़े। में एक डॉक्टर अंबेडकर ही नहीं, उसमें देखें तो चंद्रशेखर आज़ाद हैं, सुभाष चंद्र बोस हैं, शहीद भगत सिंह हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं, मौलाना आज़ाद हैं। ऐसे सभी लोगों को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के जीवन के बारे में जितना उनके बारे में वर्णन करना चाहिए था उतना वर्णन नहीं किया गया, जिसके कारण से आपने देखा होगा डॉक्टर अंबेडकर जी दलितों के ही नेता बनकर रह गए। और उसके लिए मैं समाज के अनेक अनेक लोगों का धन्यवाद भी करना चाहता हूँ। लेकिन मोदी जी के कार्यकाल से पहले जब हमारी गैर भाजपा सरकार बनी थी, आपको मालूम होगा, और गैर कांग्रेस सरकार बनी तो आपको मालूम होगा, डॉक्टर अंबेडकर जी को सबसे पहले उनतालीस वर्ष बाद भारत रत्न दिया गया गैर कांग्रेस सरकार में। और जिन्होंने संविधान दिया और संविधान के साथ देश चल रहा हो, पार्लियामेंट चल रही हो, उसके अंदर उनका तेल चित्र भी नहीं था। तेल चित्र लगाने का काम किया तो हमारी सरकार ने किया उस समय के अंदर। और इसी प्रकार से आप आ, आ, मोदी जी की सरकार आने के बाद में 26 नवंबर जो एक ऐतिहासिक दिन होता है, जिस दिन देश को संविधान समर्पित किया गया था, उसका उल्लेख आज़ादी के बाद कभी भी नहीं किया गया। स्वयं 2015 के अंदर 26 नवंबर को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के इस दिवस को संविधान दिवस के रूप में जो घोषित किया, इसके लिए हम नरेंद्र मोदी जी का धन्यवाद करते हैं। और ये धन्यवाद ही नहीं करते हैं, बल्कि उस दिन की दो दिन की गोष्ठी, उस दिन की जो पार्लियामेंट चली थी, उसमें जो योजनाओं का उल्लेख किया गया कि श्रमिकों के लिए जो किया, महिलाओं के लिए किया, रिजर्व बैंक की कल्पना, डीमोनेटाइजेशन, प्लानिंग कमीशन और जल के लिए बड़े अनेकों अनेक बांध का निर्माण। देखा जाए तो जो हम सोचते थे कि डॉक्टर अंबेडकर दलितों के नेता है, ऐसा नहीं। डॉक्टर अंबेडकर जी 26 नवंबर 2015 के बाद जो उल्लेख के बाद मालूम पड़ता है, डॉक्टर अंबेडकर जी इस भारत के निर्माण के अंदर उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। और साथ साथ अनेकों ने महापुरुषों की समाधियां भी आपने देश के अंदर देखी होगी, संग्रहालय भी देखे होंगे, लेकिन देश के अंदर कहीं भी डॉक्टर अंबेडकर जी का संग्रहालय भी नहीं था, ना समाधि थी। आज इस सात वर्ष के कार्यकाल में मोदी जी के समर्पण भाव डॉक्टर अंबेडकर जी के लिए जो उनकी आस्था है वो भी साफ साफ दिखाई देती है। पंच तीर्थों के रूप में जन्मभूमि महू मध्य प्रदेश के अंदर जहाँ डॉक्टर अंबेडकर पैदा हुए थे, और मैंने भी खुद वहाँ पर पहले देखा था, क्योंकि वो उनके पिताजी सेवा सेना में कार कार्य करते थे, तो एक छोटा सा कमरा जो सैनिकों को मिलता है, एक ट्रंक सा रखा हुआ होता था, बाकी कुछ भी नहीं था। खुद हमारी सरकार आई, उन्होंने हमने आ, खाली उस उस स्थान को संग्रहालय ही नहीं, एक बड़ा भव्य स्मारक बनाकर और साथ-साथ उस क्षेत्र को अंबेडकर नगर के नाम से घोषित किया। और आज अंबेडकर जी के नाम पर आज 14 अप्रैल है, क्योंकि अंबेडकर जी को पूजने वाले अनेक अनुयायी ऐसे हैं जिनको किसी प्रकार से लाना या लेना ले आना नहीं पड़ता। लाखों की संख्या में 14 अप्रैल को वहीं इकट्ठा होते थे, लेकिन व्यवस्थाएं नहीं हुआ करती थी। आज अंबेडकर कुंभ के नाम से वहाँ पे उसका आयोजन किया जाता है। और इसी प्रकार से शिक्षा भूमि, जहाँ डॉक्टर अंबेडकर जी ने शिक्षा ली थी, उस बिल्डिंग के मालिक ने साफ-साफ लिख दिया था कि यहाँ पर डॉक्टर विश्व के सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश भारत के संविधान के निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी पढ़कर गए थे और मैं इसको बेचना चाहता हूँ। चाहती तो कांग्रेस सरकार भी अपना समर्पण दिखा सकती थी, लेकिन कभी ऐसा नहीं किया। उस भूमि को खरीदकर आज वहाँ पे बहुत बड़ा संग्रहालय बनाने का कार्य चल रहा है। आदरणीय आप सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्री जी के माध्यम से सौ बच्चे वहाँ पे प्रतिभावान वहाँ जाते हैं। उन।
स्थापना दिवस है, ऐसे में सभी ने अपने तरीके से हिमाचल प्रदेश को इसके लिए बधाई दी। इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी कहां पीछे हटने वाले थे। उन्होंने भी हिमाचल दिवस पर हिमाचल प्रदेश निवासियों को बधाई दी और मुख्यमंत्री सहित आम लोगों के काम की सराहना की।
हिमाचल दिवस के मौके पर सीएम जयराम ठाकुर ने बड़ा ऐलान किया है। सीएम जयराम ठाकुर ने चंबा में आयोजित राज्य स्तरीय कार्यक्रम में महिलाओं को सरकारी बसों में आधा किराया लगने की घोषणा की है। सीएम ने कहा कि प्रदेश की तरक्की में महिलाओं का भी काफी योगदान है। अब सरकारी बसों में महिलाओं से तय दरों से आधा किराया लिया जाएगा। ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी 75वें स्थापना दिवस पर हिमाचल प्रदेश की जनता को बधाई दी है। हिमाचल दिवस के मौके पर प्रदेश को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राज्य के मेहनतकश लोगों की तारीफ की और मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के प्रयासों को भी सराहा। प्रधानमंत्री ने कहा कि केंद्र की कल्याणकारी योजनाओं को सीएम जयराम और उनकी पूरी टीम ने बहुत विस्तार दिया है। विशेष तौर पर सामाजिक सुरक्षा के मामले में हिमाचल में प्रशंसनीय काम हो रहा है। वहीं प्रधानमंत्री ने हिमाचल की जनता को संबोधित करते हुए कहा कि ये सुखद संयोग है कि देश की आजादी के 75वें वर्ष में हिमाचल प्रदेश भी अपना 75वां स्थापना दिवस मना रहा है। आजादी के अमृत महोत्सव में हिमाचल प्रदेश में विकास का अमृत हर प्रदेशवासी तक निरंतर पहुंचता रहे, इसके लिए हम सभी के प्रयास जारी है।
ये बहुत सुखद संयोग है कि देश की आजादी के 75वें वर्ष में हिमाचल प्रदेश भी अपना 75वां स्थापना दिवस मना रहा है।
आजादी के अमृत महोत्सव में हिमाचल प्रदेश में विकास का अमृत हर प्रदेशवासी तक निरंतर पहुंचता रहे, इसके लिए हम सभी के प्रयास जारी हैं। हिमाचल के लिए अटल जी ने कभी लिखा था, बर्फ ढकी पर्वतमालाएं, बर्फ ढकी पर्वतमालाएं, नदियां, झरने, जंगल, किन्नरियों का देश, देवता डोले पल पल। सौभाग्य से मुझे भी प्रकृति के अनमोल उपहार, मानवीय सामर्थ्य की पराकाष्ठा और पत्थर को चीरकर अपना भाग्य बनाने वाले हिमाचल वासियों के बीच रहने का, उनके दर्शन करने का बार बार अवसर मिला है। साथियों, 1948 में जब हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ था, तब पहाड़ जितनी चुनौतियां सामने थी, छोटा पहाड़ी प्रदेश होने के कारण मुश्किल परिस्थितियों और चुनौतीपूर्ण भूगोल के चलते संभावनाओं के बजाय आशंकाएं अधिक थी। लेकिन हिमाचल के मेहनतकश, ईमानदार और कर्मठ लोगों ने इस चुनौती को अवसर में बदल दिया। बागवानी, पावर सरप्लस राज्य, साक्षरता दर, गांव-गांव तक सड़क सुविधा, घर-घर पानी और बिजली की सुविधा जैसे अनेक मानक इस पहाड़ी राज्य की प्रगति को दिखाते हैं। बीते सात आठ सालों में केंद्र सरकार का निरंतर प्रयास रहा है कि हिमाचल के सामर्थ्य को, वहां की सुविधाओं को और बेहतर बनाया जाए। हमारे युवा साथी, हिमाचल के जनप्रिय मुख्यमंत्री जयराम जी के साथ मिलकर ग्रामीण सड़कों, हाईवे के चौड़ीकरण, रेलवे नेटवर्क का विस्तार, इसका जो बीड़ा डबल इंजन की सरकार ने उठाया है, उसके परिणाम अब दिखने लगे हैं। जैसे जैसे कनेक्टिविटी बेहतर हो रही है, वैसे वैसे हिमाचल का टूरिज्म नए क्षेत्रों, नए अंचलों में प्रवेश कर रहा है। हर नया क्षेत्र पर्यटकों के लिए प्रकृति, संस्कृति और एडवेंचर के नए अनुभव लेकर आ रहा है और स्थानीय लोगों के लिए रोजगार, स्वरोजगार की अनंत संभावनाओं के द्वार खोल रहा है। स्वास्थ्य सुविधाओं को जिस प्रकार सुधारा जा रहा है, उसका परिणाम कोरोना के तेज टीकाकरण के रूप में हमें दिखा है।
हिमाचल दिवस के मौके पर सीएम जयराम ठाकुर ने बड़ा ऐलान किया है। सीएम जयराम ठाकुर ने चंबा में आयोजित राज्य स्तरीय कार्यक्रम में महिलाओं को सरकारी बसों में आधा किराया लगने की घोषणा की है। सीएम ने कहा कि प्रदेश की तरक्की में महिलाओं का।
नहीं बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए KKD NEWS.